तो भाई लोग साउथ अफ्रीका वर्सेस इंग्लैंड का दूसरा ओडीआई मुकाबला खेला जाएगा। मैंने क्या बोला था पहले ओडीआई में, जो जैसन रॉय है ना, मतलब बहुत दिन हो गया out of form out of form, लेकिन ये ओडीआई है, इसमें बढ़िया बल्लेबाजी करेगा। आ, मैंने बोला था 80-90 की पारी खेल सकता है, लेकिन ये नहीं बोला था शतक मारेगा, कोई नहीं, 80-90 बोला था, शतक मार दिया, बढ़िया किया ना। वही मैंने बोला था राशि फंडर डोसन भी अभी जो लीग चल रही थी वहाँ पर उनका बल्ला ना चल रहा था, लेकिन ओडीआई में बढ़िया परफॉर्मेंस करेंगे, ये भी अस्सी नब्बे की पारी खेलेंगे और इन भाई साहब ने भी शतक मार दिया। आ, मैंने बोला था जोस बटलर मतलब साठ सत्तर की पारी खेल सकते हैं, लेकिन साठ सत्तर ना खेले, तो ये थोड़ा सा मतलब गलत हो गया। क्विंटन डिकॉक के भी बोला था पचास साठ या सत्तर की पारी खेलेंगे, हालांकि उसकी आधा पैंतीस छत्तीस बनाई, मतलब कुछ चीज़ें सही रही, मतलब ज़्यादातर चीज़ें जो हमने और आपने मिलकर एनालिसिस करी थी ना, वो सारी चीज़ें सही रही, कुछ चीज़ें गलत हुई, कोई नहीं, इतना तो हो ही जाता। तो दोस्तों जो दूसरा ओडीआई मुकाबला होगा इसकी हम फिर से एनालिसिस करते हैं और जानते हैं आज के मैच में कौन से बल्लेबाज ज़्यादा रन बना सकते हैं, यहाँ के पिच के बिहेवियर के हिसाब से, कंडीशन के हिसाब से, या एक दूसरी टीम के सामने कौन से बल्लेबाजों को खेलना पसंद है और या कौन से गेंदबाज है जो यहाँ की कंडीशन को अच्छे से फ़ायदा उठाएंगे और ज़्यादा विकेट निकालेंगे। अगर हम इस सारी चीज़ों का एनालिसिस करके पता लगा लेंगे, वो रन मारेगा, वो विकेट निकालेगा, तो जो फैंटेसी क्रिकेट की विनिंग टीम है उसे बनाने में आसानी होगी और मैं आपको ना एक ज़बरदस्त टीम बनाकर दूंगा भी। और दोस्तों ये जो मैच है ना Mangaung Oval Bloemfontein में खेला जाएगा। दोस्तों यहाँ के पिच का बिहेवियर क्या होगा, कंडीशन क्या होगी, कितना स्कोर बनेगा, क्या वो चेंज होगा या डिफेंड होगा, या फिर यहाँ के मैदान पे कौन सी ऐसी टीम है जो बढ़िया परफॉर्मेंस करेगी और जीत का झंडा गाड़ेगी, मतलब मैच अपने नाम पे करेगी, तो ये भी जानेंगे आज की इस वीडियो में। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ना, तो ऐसा करते हैं ना फिर जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं। तो आप भी जल्दी से भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आपको पता है ना मैं कोई हीरो या सेलिब्रिटी थोड़ी रहा हूँ, आपके बीच का रहने वाला आपका अपना भाई हूँ। सोचो अगर आप ही सपोर्ट ना करेंगे तो कोई बाहर से आएगा भाई का सपोर्ट करने के लिए ना जी, कोई भी ना आएगा। और आपको करना क्या, कुछ भी नहीं करना, बस चैनल को सब्सक्राइब करना, इतना तो कर ही सकते हैं ना। और अगर आपको सभी मैचों में फ़ायदे में रहना है तो मेरा Telegram भी ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि जिन लोगों ने ज्वाइन किया वो तो बहुत ही फ़ायदे में है, तो आप पीछे क्यों हो, आप भी ज्वाइन करो, फ़ायदा उठाओ। बस एक ही चीज़ का ध्यान देना है, फेक से बचना है, क्योंकि मेरे नाम पर ना बहुत ही नकली Telegram चैनल बना लेगा, इसलिए इधर उधर और कहीं से ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, बस वहीं से ज्वाइन करें। तो भाई लोग यहाँ पे सबसे पहले हम यहाँ पे दोनों टीमों की Playing XI डिस्कस करते हैं। अगर हम बात करें इंग्लैंड की तो इंग्लैंड के खेमे में I think कोई भी चेंज ना होगा। साउथ अफ्रीका की बात करें तो साउथ अफ्रीका बोलेगा भैया हम तो मैच जीते इसी टीम के साथ, तो हम क्यों चेंज करेंगे, हम भी कोई चेंज ना करेंगे, सेम Playing XI के साथ आज के इस मैच में उतरेंगे। हमारे पास दोनों टीमों की Playing XI आ गई, अब जानते हैं इसमें कौन चलेगा और कौन हो जाएगा फ्लॉप। लेकिन अगर हम यहाँ पे पिच की बिहेवियर, कंडीशन एंड रिकॉर्ड्स की बात करें तो इसे भी जानना जरूरी होता है। तो दोस्तों अभी दो दिन पहले जो फर्स्ट ओडीआई की मैंने वीडियो बनाई थी ना, उसमें Pitch Report की वीडियो बनाई है, क्योंकि वो जो मैच था ना Mangaung Oval Bloemfontein में ही खेला गया था। दोस्तों जो दूसरा ओडीआई मुकाबला ये भी Mangaung Oval Bloemfontein में खेला जाएगा, मतलब सेम पिच है। तो मैंने ना जो पिच का पिच का रिकॉर्ड्स है या पिच का बिहेवियर क्या होगा, कंडीशन क्या होगी, उस वाले वीडियो में बना दी, तो आप वो वीडियो जाके देख सकते हैं। अब हम यहाँ पे सीधा एक एक प्लेयर के बारे में जानते हैं, यहाँ की कंडीशन के हिसाब से कौन से प्लेयर सबसे ज़्यादा रन बना सकता है, कौन सा प्लेयर सबसे ज़्यादा विकेट निकाल सकता है। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर क्विंटन डिकॉक की। तो क्विंटन डिकॉक ने आखिरी के नौ मैच में तीन बनाए। किसने? क्विंटन डिकॉक ने आखिरी के नौ मैच में तीन सौ तिहत्तर बनाए। और दोस्तों इस मैदान पे जो क्विंटन डिकॉक ने तीन मैच खेला उसमें 185 185 रन बनाए। मतलब क्विंटन डिकॉक को ये जो मैदान है ना काफ़ी ज़्यादा पसंद है और मुझे लगता है कि मतलब ये ऐसे बल्लेबाज हैं यहाँ के जो पीछे पसंद करेंगे इस पे रन बनाना। और मुझे लगता है आज के मैच में 60 70 या 80 की पारी खेलेंगे कौन? Quinton de Kock. तो क्विंटन डिकॉक को आपको अपनी टीम में रखना चाहिए, हो सके तो कैप्टन एंड वाइस कैप्टन भी करना चाहिए। टेम्बा बवुमा की बात करें तो टेम्बा बवुमा को ना पिछले मैच में काफ़ी बढ़िया शुरुआत मिली, लेकिन लंबी पारी ना खेल पाए। मैंने पहले बोला था ना कि जब पहला ओडीआई मैच की वीडियो बनाई थी उसमें बोला था जब पूरी साउथ अफ्रीका की टीम ऐसे टी ट्वेंटी खेलने में बिजी थी तो टेम्बा अपने आप को मजबूत कर रहा था, प्रैक्टिस कर रहा था और उसका रिजल्ट पिछले मैच में दिख रहा था। ठीक ठाक बल्लेबाजी कर रहे थे टेम्बा बवुमा और मुझे लगता है आज के मैच में ना ये पचास साठ की पारी खेलेंगे तो टेम्बा बवुमा को भी आपको अपनी टीम में रखना चाहिए। वहीं दोस्तों अगर हम यहाँ पे राशि फंडा डोसेन की बात करें, आखिरी के सात मैच में 310 बनाए किसने? राशि फंडर डोसेन ने। जो पिछला मैच खेला आपको पता है उसमें इनकी सेंचुरी आई किसकी? राशि फंडर डोसेन की। और मुझे लगता है आज के मैच में ना इनको शुरुआत तो मिलेगी, 25 30 या 40 की पारी खेलेंगे, लेकिन बहुत लंबी पारी ना खेल पाएंगे कौन? राशि फंडर डोसेन। तो आप चाहे नहीं रख भी सकते हैं या फिर नहीं भी रख सकते हैं। वही दोस्तों अगर हम यहाँ पे एडम मार्करम की बात करें तो एडम मार्करम मतलब पिछले मैच में अगर बोले तो बहुत खास बल्लेबाजी ना कर पाए और मुझे लगता है आज के भी मैच में बहुत खास बल्लेबाजी ना कर पाएंगे कौन? एडम मार्करम, क्योंकि जो सामने वाली टीम की गेंदबाजी है ना इंग्लैंड की, इतनी भी खराब नहीं है, जो आएगा रन रन बढ़ता जाएगा। तो एडम मार्करम 10 12 15 बना के निपट सकते हैं, तो आप ना इनसे थोड़ा सा बच के ही रहें। बाकी अगर हम यहाँ पे हेनरी क्लासेन की बात करें तो हेनरी क्लासेन 30-40 की पारी खेल सकते हैं, मतलब बहुत लंबी पारी ना आएगी, 30-40 की पारी हेनरी क्लासेन के भी बल्ले से निकल सकती है, तो आप इन्हें रख भी सकते हैं या नहीं भी रख सकते हैं। बाकी अगर हम यहाँ पे डेविड मिलर की बात करें तो जो इन्होंने तीन मैच खेला ना यहाँ के मैदान पे 141 141 बनाए और पिछले मैच में भी काफी ताबड़तोड़ हाफ सेंचुरी मारी थी और मुझे लगता है फिर से ना वैसे ही ताबड़तोड़ हाफ सेंचुरी मतलब 40 50 या 60 70 की पारी खेल सकते हैं कौन? डेविड मिलर। तो डेविड मिलर को आपको अपनी टीम में रखना चाहिए। बाकी अगर हम यहाँ पे वेन फार्नेल की बात करें तो वेन फार्नेल ना आपको बल्ले से आज के मैच में 30-35 रन बनाते दिखेंगे, क्योंकि मुझे लगता है साउथ अफ्रीका के विकेट थोड़ा बीच में मिडिल ओवर में जल्दी गिरेंगे तो वेन फार्नेल का बल्लेबाजी का नंबर आएगा। मुझे लगता है 30-35 रन ये बल्ले से बनाते दिखेंगे और गेंदबाजी करने आएंगे, एक आधा दो विकेट भी ले जाएंगे, किफायती भी रहेंगे। तो वेन फार्नेल को आपको अपनी टीम में रखना चाहिए। सिसांडा मंगाला की बात करें, पहला जो अपना मैच खेला ओडीआई का, जबरदस्त गेंदबाजी करी सिसांडा मंगाला ने और मुझे लगता है फिर से वैसे ही गेंदबाजी करेंगे सिसांडा मंगाला, क्योंकि टीम वही है, मैदान वही है, तो बोलेंगे जब पहले मैच में अच्छा किया तो इस मैच में अच्छा क्यों ना करें, इस मैच में भी अच्छा कर जाते हैं। हाँ, लेकिन बल्ले से ज़्यादा कुछ ना कर पाएंगे, गेंदबाजी अच्छी करेंगे। तो सिसांडा मंगाला को आप चाहे तो रख भी सकते हैं या नहीं भी रख सकते हैं। वहीं अगर हम बात करें कगिसो रबाडा की, तो कगिसो रबाडा ने जो आखिरी के पांच मैच खेले उसमें नौ विकेट निकाले, मतलब कगिसो रबाडा सभी मैचों में बढ़िया गेंदबाजी करते हैं और मुझे लगता है आज की भी मैच में इनको थोड़ा रन तो पड़ जाएगा, लेकिन दो तीन विकेट लेके जाएंगे अपने साथ कौन? कगिसो रबाडा। तो कगिसो रबाडा को आपको अपनी टीम में रखना चाहिए। अगर हम बात करें आनिस नोकिया, तो आनिस नोकिया किफ़ायती भी रहेंगे और दो तीन विकेट भी लेके जाएंगे कौन? आनिस नोकिया। तो आनिस नोकिया को भी आपको अपनी टीम में रखना चाहिए। बाकी अगर हम बात करें यहाँ पे तबरेज शम्सी की, तबरेज शम्सी मुझे लगता है आज के मैच में थोड़ा सा महंगे साबित होंगे, विकेट एक आधा मिल सकता है लेकिन ये थोड़ा सा महंगे साबित होंगे। कौन? तबरेज शम्सी। तो आप चाहे इनको रख भी सकते हैं या फिर नहीं भी रख सकते हैं। वहीं दोस्तों अगर हम बात करें जैसन रॉय की, पिछले मैच में आए शतक लगा के गए और आखिरी के सात मैच में तीन सौ दस भी मारे किसने? जैसन रॉय ने। तो मुझे लगता है आज के मैच में ना फिर से जैसन रॉय के बल्ले से पचास साठ या सत्तर की पारी निकल सकती है, क्योंकि टीम वही है, मैदान वही है, एक कहेगा हम फिर से बढ़िया खेलेंगे, तो इनको आपको अपनी टीम में रखना चाहिए। डेविड मलान की बात करते हैं, पिछले कुछ टाइम से ना आउट ऑफ फॉर्म चल रहे हैं, क्योंकि अभी जो इंटरनेशनल लीग खेल है उसमें भी आउट ऑफ फॉर्म, यहाँ पे भी आउट ऑफ फॉर्म, तो मुझे लगता है इनका आउट ऑफ फॉर्म आज भी जारी रहेगा। दस बारह पंद्रह बना के निपट जाएंगे डेविड मलान, तो आप ना इनसे थोड़ा सा बच के रहें। बेन डकेट की बात करें तो काफी कमाल का बल्लेबाज है, लेकिन पिछले मैच में ना चला, कोई बात नहीं, हो जाता है एक आधा मैच में नहीं चलता, लेकिन ऐसा ना है कि सब मैच में चलेगा नहीं। बेन डकेट आज के मैच में पचास साठ या सत्तर की पारी खेल सकती है या अस्सी भी मार सकता है, तो बेन डकेट को आपको अपनी टीम में रखना चाहिए, हो सके तो कैप्टन एंड वाइस कैप्टन भी करना चाहिए। अगर हम बात करें हैरी ब्रुक की, तो हैरी ब्रुक भी काफी कमाल का बल्लेबाज है और मुझे लगता है ये भी ना आज के मैच में चालीस पचास रनों की पारी खेलेंगे, तो हैरी ब्रुक को भी आपको अपनी टीम में रखना चाहिए। जोस the boss, Jos Buttler की बात करें तो इनको फिर से शुरुआत मिलेगी, तीस चालीस या पैंतीस या पचास मान लो, इतने की पारी खेल सकते हैं, तो इनको रखना चाहिए। वैसे भी आखिरी के नौ मैच में दो सौ इकतालीस बनाए, मतलब जो इनका एवरेज है ना वो भी ये भी कह रहा है कि चालीस पचास रन बस ऐसे ही मारेंगे जोस बटलर, तो इनको आपको अपनी टीम में रखना चाहिए। मोइन अली की बात करें तो मोइन अली की जो फॉर्म है ना ये भी खराब चल रही है, ना तो बल्ले से चल रहे ना तो गेंद से चल रहे हैं। मुझे लगता है आज के भी मैच में वही होगा, ना बल्ले से चलेंगे ना गेंद से चलेंगे, तो मोइन अली से थोड़ा सा आप यहाँ पे बच के रह सकते हैं। सैम करन की बात करें तो सैम करन का बल्ला फ्लॉप है, गेंदबाजी में फिर भी विकेट मिल जा रहे हैं, लेकिन मुझे लगता है आज तो ना बल्ला चलेगा ना गेंद ही चलेगी किसकी, सैम करन की, तो सैम करन से भी आप यहाँ पे थोड़ा सा बच करें। डेविड विली की बात करें, जिन्होंने आखिरी के नौ मैच में ग्यारह विकेट चटकाए, नौ मैच में ग्यारह विकेट बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं होता और मुझे लगता है आज की भी मैच में बहुत ज़्यादा अच्छा ना कर पाएंगे कौन, डेविड विली, मतलब एक आधा विकेट तो मिल जाएगा लेकिन थोड़ा सा महंगे साबित होंगे, बल्ले से भी ज़्यादा कुछ ना कर पाएंगे, तो डेविड विली से भी आप यहाँ पे थोड़ा सा बच के रहें। बाकी अगर हम यहाँ पे बात करें जोफ्रा आर्चर की, जोफ्रा आर्चर आज के मैच में कमाल की गेंदबाजी करने वाले हैं, मतलब किफ़ायती भी रहेंगे और दो तीन विकेट भी ले जाएंगे, तो जोफ्रा आर्चर को आपको अपनी टीम में रखना चाहिए। आदिल रशीद की बात करें तो आदिल रशीद भी आज के मैच में कमाल की गेंदबाजी करेंगे, किफायती रहेंगे, दो तीन विकेट भी ले जाएंगे, तो आदिल रशीद को भी आपको अपनी फैंटेसी क्रिकेट की टीम में रखना चाहिए। ओली स्टोन की बात करें तो यहाँ का जो पिच है ना इनको और भी ज़्यादा पसंद आएगा, ये भी बढ़िया गेंदबाजी करेंगे और दो तीन विकेट ले जा सकते हैं, तो ओली स्टोन को भी आपको अपनी टीम में रखना चाहिए। तो भाई लोग हमने ना यहाँ पे सभी प्लेयर्स के बारे में जान लिया किन की परफॉर्मेंस अच्छी हो सकती है और कौन हो सकता है फ्लॉप। तो उम्मीद है ना इस वीडियो से आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी फैंटेसी क्रिकेट की टीम बनाने में। बाकी अगर आप मेरी टीम का इंतजार कर रहे हैं तो भाई साहब ये रही मेरी टीम है, जो मैंने टीम बनाई है ना बहुत ही एनालिसिस करने के बाद बनाई। होता क्या वो सारी एनालिसिस मैं ना वीडियो में भी कर सकता हूँ, लेकिन वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, आप बोर हो जाओगे, मैं थक जाऊँगा, इसलिए सारी एनालिसिस पहले कर ली, बस आपके लिए परफेक्ट टीम बनाकर दे दी। बाकी अगर आपको इस मैच की दो तीन टीम चाहिए तो क्या ही करना, कुछ भी नहीं करना, डिस्क्रिप्शन में जाना, वहाँ पर लिंक मिलेगी, ज्वाइन कर लेना। मैच स्टार्ट होने के बीस पच्चीस मिनट पहले आपको इस मैच की ना दो तीन टीम मिल जाएगी कहाँ पर, मेरे Telegram पे। और जिन लोगों ने पहले से ज्वाइन किया वो तो बहुत ही फायदे में, तो आप पीछे क्यों, आप भी ज्वाइन करो, फायदा उठाओ। बस एक ही चीज़ का ध्यान देना है, फेक से बचना है, क्योंकि मेरे नाम पे ना बहुत ही नकली Telegram चैनल बना लिए गए, इसलिए इधर उधर और कहीं से ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, बस वहीं से ज्वाइन करें। तो भाई लोग आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दो यार, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर दो सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले मैच की pitch report, match preview and fantasy pick के साथ। तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.